जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ग्रहों के राजकुमार और बुद्धि के राजा माने जाने वाले ग्रह बुध ग्रह एक बार फिर से अपनी स्थिति बदलने जा रहे हैं। यह बदलाव ऐसे समय में हो रहा है जब नया वर्ष कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। बुध की जो ये स्थिति में बदलाव होगा, इसका प्रभाव बहुत अधिक सभी लोगों के करियर पर होगा, रुपए पैसे पर होगा और मान सम्मान की स्थिति में होगा। बुध ग्रह आज यानी कि 17 दिसंबर के दिन मंगल की राशि वृश्चिक से निकलेंगे और गुरु की राशि धनु राशि में प्रवेश करेंगे। राशि में नौवें स्थान पर मौजूद धनु राशि अग्नि तत्व की राशि मानी जाती है और गुरु की राशि मानी जाती है। बुध का यहाँ प्रवेश कई तरह के परिवर्तन लेकर आएगा, क्योंकि सूर्य भी धनु राशि में ही विराजमान है। सूर्य और बुध जब दोनों एक साथ बैठते हैं तो बुधादित्य योग बनाते हैं और इस बुधादित्य योग का प्रभाव सभी लोगों पर होने वाला है। लेकिन 12 में से छह राशियाँ ऐसी हैं जिनको इस बुधादित्य योग का लाभ सबसे अधिक देखने को मिलेगा और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं छह राशियों के बारे में बात करने वाले हैं जिनके लिए ये बुधादित्य योग सर्वश्रेष्ठ साबित होगा। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों, जिन छह राशियों की हम बात कर रहे हैं उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि मंगल की राशि है और आपके लिए बुध तीसरे और छठे भाव के स्वामी माने जाते हैं। गोचर आपके नवम भाव में हो रहा है। आपके नवम भाव में सूर्य विराजमान है, नवम भाव में बुध बैठने वाले हैं जो कि भाग्य का भाव है। बुधादित्य योग जो होता है ये एक राजयोग माना जाता है और ये आपके भाग्य स्थान में बनेगा, तो आपके भाग्य का सपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिलेगा। लंबी दूरी की यात्राएँ हो सकती हैं, किसी तीर्थ स्थान पर जा सकते हैं, समाज में मान सम्मान में आपकी वृद्धि देखी जा सकती है। इस गोचर के दौरान आप जब यात्रा करने जाएँ तो अपने साथ सभी ज़रूरी सामान ज़रूर लेकर जाएँ, सभी कागज़ों को अच्छी तरह से ज़रूर चेक कर लें ताकि परेशानी का सामना ना करना पड़े। बुध का ये गोचर कई तरीकों से आपके लिए लाभ दिलाने वाला साबित होगा। सबसे अधिक ये आपके अंदर धर्म कर्म के प्रति आस्था बढ़ाएगा, आपका मन लगेगा धर्म कर्म के प्रति। बेहतरीन कामयाबियों का सिलसिला आपके लिए प्रारंभ हो सकता है इस बुध के गोचर से। जैसी सफलता आप प्राप्त करना चाहते हैं, जैसी सफलता आप चाहेंगे हासिल कर सकते हैं।
अगर आप विदेशी कंपनियों में सर्विस के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उस हिसाब से भी ये गोचर बहुत महत्वपूर्ण है। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा प्रतियोगिता में अच्छी सफलता पाने के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। दूसरी राशि की बात करते हैं तो दूसरी राशि देखी जाए तो दूसरी राशि है, वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों के लिए बुध उनके दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी माने जाते हैं। दूसरा भाव धन का होता है और ग्यारहवां भाव आमदनी का होता है। गोचर के वक्त बुध आपके पंचम भाव में स्थित होंगे। पांचवा भाव बुद्धि को दिखाता है, विवेक को दिखाता है, हमारी कलात्मकता को, प्रेम प्रसंग को दिखाता है, शिक्षा को। तो गोचर का प्रभाव आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। आपकी आमदनी में इस दौरान इजाफा देखने को मिलेगा, आमदनी बढ़ेगी, आपके व्यापार में भी तेजी देखने को मिलेगी। और आप जहां काम करते हैं, आपके कार्यक्षेत्र के अलावा अन्य चीज़ों से भी, अन्य स्रोतों से भी आपको धन की प्राप्ति होगी। इस दौरान आप किसी नई डील पर भी साइन कर सकते हैं, जो आपके भविष्य में एक ज़बरदस्त लाभ का अवसर आपको देने वाली है। तीसरी राशि की बात करते हैं तो तीसरी राशि जो है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के स्वामी ग्रह हैं बुध, और आपके लिए बुध का गोचर विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये आपके पहले और दसवें भाव के स्वामी हैं। प्रथम भाव आपके सोच को दिखाता है, स्वास्थ्य को दिखाता है, शारीरिक रूप गठन को दिखाता है, और दसवां भाव आपकी आजीविका को दिखाता है, कार्य व्यवसाय को दिखाता है। गोचर बुध का आपके चौथे भाव में होगा। इस भाव से आपके लिए भौतिक सुखों में वृद्धि होगी, माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। इस गोचर के प्रभाव से आपको अपने जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अच्छी सफलता देखने को मिलेगी। इस गोचर के दौरान आप अपने जो आपने वाहन संबंधी कुछ अगर संकल्प लिया है तो उनको पूरा कर पाएंगे। अपने मित्रों से, सगे संबंधियों से अच्छा सहयोग की उम्मीद आप कर सकते हैं। यात्राएं हो सकती हैं तो यात्राओं के लिए सावधानी रखें। नया व्यापार करना चाहते हैं उसके लिए आप तैयार रहें। कुछ नई डील फाइनल कर सकते हैं और कुछ अच्छे अवसर भी आपको इस दौरान प्राप्त होने वाले हैं। तो इनके लिए भी ये जो गोचर है ये काफ़ी अनुकूल, काफ़ी अच्छा रहने वाला है। चौथी राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए बुध का ये गोचर आपकी राशि के एकादश भाव में होगा और ये आपकी राशि के लिए पांचवें और आठवें भाव के स्वामी भी हैं। बुध का ये गोचर आपके लिए अच्छे रिजल्ट लेकर आएगा, क्योंकि ग्यारहवां भाव लाभ का और आमदनी का भाव होता है। गोचर के प्रभाव से आपको लाभ देखने को मिलेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती चली जाएगी, आप अपनी बुद्धि का पूरा इस्तेमाल करेंगे और इस समय आपके लिए चारों तरफ से लाभ की उम्मीदें बरकरार बनी हुई हैं। हर तरह की कामयाबियों का सिलसिला आपके लिए इस गोचर के दौरान बढ़ सकता है। एक से अधिक आय के साधन बन सकते हैं जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करेंगे। परिवार में थोड़ा सा ध्यान रखें, वरिष्ठ सदस्य या बड़े भाइयों के बीच में कुछ मतभेद पैदा ना हो। विद्यार्थियों और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए ये गोचर बहुत अनुकूल, बेहद लाभदायक साबित होगा। तो इनके लिए भी ये गोचर काफ़ी अच्छा बना हुआ है।
अब जो पांचवी राशि है वो है कुंभ राशि और धनु राशि। धनु राशि के लोगों के लिए ये बुधादित्य योग जो बना है सर्वाधिक लाभदायक रहेगा, क्योंकि आप ही की राशि में बना है, जो आपके आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगा, नौकरी में पदोन्नति दिलाएगा, मान सम्मान में वृद्धि करेगा। केंद्र और राज्य सरकार के विभागों में जो जुड़े हुए हैं, जो सर्विस के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये अवसर बेहद अनुकूल रहेगा, उनके मन मुताबिक रिजल्ट देने वाला होगा। संतान संबंधी चिंताओं से आपको मुक्ति मिलेगी। विद्यार्थियों को शिक्षा प्रतियोगिता में अच्छी सफलता देखने को मिलेगी। धनुराशि के लोगों के लिए ये समय आप के अंदर अगर तनाव था तो उस तनाव को भी कम करेगा। आप साथ देखिए, साझेदारी और विवाह को भी ये भाव दर्शाता है, सात, सातवें भाव का स्वामी भी है, तो आपकी जो वैवाहिक जीवन है वो भी बड़ा ज़बरदस्त रहेगा, वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा। तो कुल मिलाकर धनुराशि के लोगों के लिए भी ये गोचर काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। अब छठी और अंतिम राशि की बात करते हैं। छठी और अंतिम राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए ग्यारहवें और आठवें भाव के स्वामी हैं, दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे, जो कि धन का, वाणी का भाव है। ये समय आपके आमदनी में बढ़त दिखाएगा, आपकी आमदनी में बढ़त होगी, परिवार में आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, परिवार में कुछ नए कार्यों का आयोजन आप कर सकते हैं, आपके मान सम्मान में भी इजाफा होता हुआ दिख रहा है। ये जो बुधादित्य योग होगा आपके आर्थिक पक्ष को बेहद मजबूत करेगा। इस दौरान आपकी जो सैलरी है वो बढ़ने की उम्मीदें बनी हुई हैं। काफ़ी दिनों से अगर तनाव चल रहा था तो वो कम होगा। आपकी वाणी बड़ी कुशलतापूर्वक रहेगी, सौम्य रहेगी और उसके बल पर आप किसी भी तरह की परिस्थिति पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। लेकिन स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां इस दौरान आपको देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।